नमस्कार दोस्तों। आज हमारे देश में पाँच Rafale जेट्स पहुँच गए और आज का टॉपिक है Rafale toh aa gaye, Budhi kab aayegi। तो दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि ये जो आज का टॉपिक है Rafale toh aa gaye, Budhi kab aayegi, ये किसके लिए है। इस वीडियो के शुरू होने से पहले मैं चाहूँगा कि आप प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना ना भूलें। तो ये कहावत जो मैंने बनाई है वो है बुद्धि तो आ गई, रफ, Rafale toh aa gayi, Budhi kab aayegi। तो बेसिकली ये है Congress और राहुल गांधी के ऊपर। आज राहुल गांधी ने बधाइयाँ तो दी हैं, लेकिन सवाल से कुछ, सरकार से कुछ सवाल, सवालों के जवाब भी मांगे हैं। उसमें से एक है अनिल अंबानी को तीस हज़ार करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट क्यों दिया गया। तो भाई जो पूरा जो ऑफसेट का जो पूरा वैल्यू है वो है तीस करोड़, तीस करोड़ का, तीस हज़ार करोड़ का। और इसमें अगर हम अब यहाँ पे देखें तो टोटल ऑफसेट जो पार्टनर्स है डिफॉल्ट, डेसॉल्ट एविएशन के, वो है तीस, ठीक है। तो ये कहना गलत होगा कि अनिल अंबानी की जो कंपनी है उसको डेसॉल्ट ने पूरा का पूरा प्रोजेक्ट दे दिया, ठीक है। चलिए आइए अभी जो दूसरा आज तो और एक और पहला प्रश्न जो इनका था, 526 करोड़ का जो एक जहाज़ था उसके लिए भारत ने एक हज़ार सात, एक हज़ार छः सौ सत्तर करोड़ क्यों दिए, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं कि Congress जो है अपने आप में कितनी उलझी हुई है। यहाँ पे देखिए 725 करोड़ का बताया गया है एक प्लेन की कीमत, और यह है 2016 में, ठीक है। और ये है देखिए लगभग ये आज का है 526 करोड़ का। तो सबसे पहली बात है कि Congress खुद ही तय कर ले, ठीक है, कि भाई कितने का था, 526 का था, 725 का था, क्या वैल्यू थी, ठीक है। उसके बाद जो है लोगों के सामने आए और बातचीत, बातचीत करें, ठीक है। चलिए आइए दूसरे पे चलते हैं। एक सौ एक और दूसरा जो प्रश्न था वो था 126 की बजाय 36 विमान ही क्यों खरीदे गए, ठीक है। तो सबसे पहली जो बड़ी बात है जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, एक सौ, एक हज़ार छः सौ सत्तर करोड़ का जो एक प्लेन की कीमत बताई गई है, ठीक है। ये जो 526 जो करोड़ थे, जो प्लेन थे, ये जस्ट प्लेन थे, ठीक है ना।
प्लेन कहने का मतलब है जो कि लड़ नहीं सकते थे, ठीक है, जिनमें कोई रडार्स नहीं थे, ठीक है, ऐसा रडार जो हमारा जो इसमें आया हुआ है, फिर जो beyond visual range capability to fire missiles, missiles इसमें नहीं थे, ठीक है, इस तरह की इंडिया स्पेसिफिक जो अपग्रेडेशंस थे वो सब नहीं थे। तो ये कीमत है 526 करोड़ की और लगभग ये जो कीमत है 2007 में जब ये वैल्यू निकाली गई थी एक प्लेन की, तब की है, ठीक है। 2000 और ये जो जो डील एनडीए या फिर मोदी जी ने की है 2015-16 में ये डील की गई है, ठीक है। जो पहले वाला जो टेंडर था उसको ख़त्म करके ये जो डील की गई है। और ये जानना बहुत ज़रूरी है, जब 2013 में आ, उस समय के डिफेंस मिनिस्टर ए के एंथनी जी से पूछा गया कि आ, जो ये Rafale प्लेन है कब तक इंडिया में आएँगे या फिर उनकी डील कब तक होगी, तो उन्होंने कहा था भाई अभी तो पैसे वैसे हैं नहीं, जब पैसे आएँगे तो देखा जाएगा। और उन्होंने कहा था maybe we will see it in 2014। 2014 में उस टाइम पे इलेक्शंस थे, तो उन्होंने भाई उन्हें तो पहले ही पता था भाई सरकार आने वाली है नहीं, जो नई सरकार आएगी उसी से वही आके अपना सिर फुड़ौल करेगी, दस साल तो हमने कुछ किया नहीं है, ठीक है। लेकिन अभी जब ये प्लेन्स आ गए हैं तो आइए देखिए, शशि थरूर जी हैं, वो बता रहे हैं कि भाई ये जो डील जो है हम लोगों की वजह से हुई है, ठीक है, हमने प्लेन सिलेक्ट किया है, ठीक है, और लगभग जो राहुल जी ने कहा है वही है। ये ये शशि थरूर हैं, इनकी मैं काफ़ी इज्जत करता हूँ, ठीक है। तो रही बात इस प्लेन को सिलेक्ट करने का, ठीक है, चलिए एक और नेता की बात सुनते हैं हम लोग यहाँ पे। ये है, ये शहजाद पूनावाला ने ये जो क्लिप शेयर की थी जी न्यूज़ के समय पे, और जिसमें कि मनीष तिवारी जो कि पूछ रहे हैं, Congress ask why centre rejected offer from Eurofighter Typhoon to buy jets at cheaper price. तो बेसिकली यहाँ पे मनीष तिवारी Congress के पार्टी के उस टाइम के प्रवक्ता हुआ करते थे, नेशनल स्पोक्स पर्सन थे, उन्होंने क्वेश्चन किया था कि भाई यूरो यूरोफाइटर टाइफून क्यों नहीं लिया गया, ठीक है। तो Congress जो है ना बड़ी ढीली ढीली रफ्तार पे है, या तो उन्हें सोच लेना चाहिए भाई करें क्या। और ये जो प्रश्न जो है, ये प्रश्न राहुल गांधी जो है सुप्रीम कोर्ट तक लेके गए हैं और सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने माफ़ी भी मांगी है। और इन सारे के सारे प्रश्नों का जवाब जो है निर्मला सीतारमण ने संसद में भी दिया है, ठीक है। और आ, ये सारी जो चीज़ें स्क्रूटनाइज भी हुई हैं बेसिकली सुप्रीम कोर्ट में भी। तो ये सारे डीले जो भी है सुप्रीम कोर्ट ने देख लिया है, सब कुछ कर लिया है। तो मैं बस यही कहना चाहूँगा भाई, समय बदल गया है, सुधर जाओ, थोड़ी बुद्धि भी ले लो। और ख़ासकर जब मैं देखता हूँ शशि थरूर जैसे नेता जो कि बेसिकली राहुल गांधी की लाइन लेते हैं, तो बड़ा दुख होता है, क्योंकि शशि थरूर जैसे नेता जो है काफ़ी उम्दा नेता है, लेकिन कहावत है ना, जैसा नेता उसी के हिसाब से उनकी प्रजा भी बन जाती है कहीं ना कहीं। तो वही है भाई, पूरी की पूरी Congress जो है ना, राहुल को बचाने में लग जाती है। भाई राहुल एक जो है वक्तव्य तो दे देते हैं, उसके बाद उनकी पार्टी को खुद पता नहीं रहता भाई उन्होंने जो बोला है वो सही बोला है या गलत बोला है। ठीक है, तो उसको वहीं पे रहने देते हैं। पाँच Rafale हिंदुस्तान पहुँचे, ज़्यादा तो नहीं है लेकिन शुरुआत अच्छी है। और कहीं ना कहीं हमारी जो सेना है, वायु सेना है या फिर जो हमारे देश की लड़ने की क्षमता जो है, उसको उसमें ये इजाफा ज़रूर करता है। ठीक है, तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आप लोगों का सुनने के लिए, आप लोगों ने मुझे सुना। और अगर आपको बातचीत पसंद आई तो प्लीज़ इसको आगे बढ़ाइए। धन्यवाद दोस्तों, और भूलिएगा नहीं, लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।